अर अब बात करते हैं रीवा की जहां जिले के गड़ धाना छेत्र के अंतरगत कटरा गाउं से गव हत्या का मामला सामने आया हैं जिसमें दो लोगों के द्वारा गाय की बच्छडे को काट कर पकाया गया इस वरान मामले की जानकारी होने पर ग्रामीडों ने शोर सराबा किया त्वारों पी मौके से फरार हो गए मामले में पुलिस ने प्रकरण पंजिबध करते वेज़ां शुरू कर दी है रीवा जिले में एक बार पुना गोवन्स की हत्या का मामला प्रकास में आया है बताया जा रहा है कि गड़ छेतर में कट्रा बाजार के पास दधीबल साकेत और बाबुलाल साकेत निवासी ग्राम कट्रा के त्वारा बीती रात एक लगता गाय के बच्छडे को मार काट कर पकाया जा रहा था जिससे आसपास में शोर सराबा हुआ और ये मामला तूल पकड़ता हुआ नजर आया तो आरोपी फरार हो गए मौके पर पुलिस बल पहुंचा जिसके बाद आरोपियों की तलास की जा रही है गटना की जानकारी मिलने पर डाल हंडर पुलिस और साख में टी आई गढ़ राम कुमार गायकवार मौके पर पहुंचे और बच्छडे के शेस बचे हुए रिदय और अन्य मांस को टोकरी के नीचे दो ही रख कर ढखवा दिया पास में एक तगाड़ी भी रखी हुई थी जिसमें गाय को काट कर मांस निकाले का काम किया गया था आजपास के लोगों के द्वारा जानकारी दी गई कि इसके पहले भी कट्रा छेतर में इस तरह की वारदात को चुकी है जिनमें इनी आरोपियों के उधारा पहले भी कुछ मवेशियों को काटा गया था पुलिस मौके पर पहुँचकर अबजास पड़ताल में जुटी हुई है और आरोपियों की तलास कर रही है वहीं इस घटना से कट्रा छेतर के धार्मिक आस्ता रखने वाले लोगों को काफी आगहात लगा हुआ है और आरोपियों के खिलाफ उकड़ी से कड़ी कारवाई की मांग कर रहे है पुलिस का कहना है कि घटना में सेज बची हुई मांस का मेडिकल परिक्षड वेटनरी डॉक्टर के माध्यम से कराया जा रहा है जिसके बाद मांस के संबंध में जानकार इस्पस्ट हो सकेगी नेरो रिपोर्ट वराट्व टेफोलियो कि आपस पर रिष्टेदार हैं इनके द्वारा उनके बचली की अप्याची गई है इसके तब मन में प्रकड कायम कर लिया गया है और पुलिस उसकी तलाश पर लगी बाकी की कारवाई चारवाई जारी है सब विवेचना का विश्या है क्यों क्या कारण है जो सब विवेचना में उस पार्ट को लिया जाए अरोपी की तलाश जारी है